हेलो दोस्तों, welcome back to Aiza creation. और आज हम बनाने जा रहे हैं tulip Salwar. इसके पहले भी मैंने एक डिफरेंट टाइप की tulip Salwar इसी चैनल पे पोस्ट की है, उसके वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए ये सेकंड मेथड की tulip Salwar बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे टू फैब्रिक के पीस लिए हैं। यहाँ पर इसकी लेंथ और विड्थ दोनों भी 22.5 है। तो यहाँ पे हमें ये चौकोन फैब्रिक लेना है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि जिस तरह से हम अम्ब्रेला के लिए घड़ी करते हैं फैब्रिक की, सेम हम उसी तरह से यहाँ पर भी अम्ब्रेला जैसी ही घड़ी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो ओपन वाली साइड है वो अपनी तरफ रखी है और यहाँ पे ये जो क्लोज वाली साइड है वो इस तरफ है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि बॉटम में हमारी जो salwar की मोहरी रहेंगी उसके लिए हम यहाँ पे थ्री इंच पे मार्क करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे कि salwar के लेंथ के लिए मार्क करेंगे। तो लेंथ हम यहाँ पे विदाउट बेल्ट जो हमारी salwar की लेंथ रहेंगी वो हम 19 इंच लेंगे और इस तरह से हमें गोलाई में पूरे 19 इंच पे मार्क कर देना है। ये जो tulip Salwar होती है ये थोड़ी सी राउंड टाइप में होती है, तो इसलिए हम यहाँ पे गोलाई में मार्क कर देंगे। तो हमें पूरी गोलाई में यहाँ पे मार्क कर देना है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हमने ये मार्किंग तो कर ली है, अभी हमें क्या करना है कि ये जो हमारी salwar की मोहरी है उसके लिए भी मार्क करना है। तो यहाँ पर अभी हम यहाँ पे थोड़ी सी गोलाई देंगे, उसके लिए हम वन इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से हमें थोड़े से राउंड में गोलाई दे देनी है। अभी हमें क्या करना है कि जितनी हमने मार्किंग की है उतनी मार्किंग पे हमें कट कर लेना है। तो इस तरह से ये tulip Salwar बनाना बहुत ज़्यादा इजी होता है, आप ज़रूर ट्राई करें। और ये जो salwar है वो मैं फोर ईयर बेबी के लिए रेडी कर रही हूँ। इसके बाद हम क्या करेंगे कि क्रॉच के लिए मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि बेल्ट का मेजरमेंट देख लेते हैं। जो यहाँ पे बेल्ट की हमारी विड्थ है वो हमारी 19 इंच है और लेंथ यहाँ पे 5.5 इंच है। आप आपके बेबी के साइज़ के अकॉर्डिंग यहाँ पे बेल्ट की लेंथ और विड्थ ले सकते हो। इसके बाद इसे हमें इलास्टिक के लिए इतना पोर्शन इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ पे हम इसे थोड़ा सा ऊपर रखेंगे क्योंकि हमारा सिलाई में जाएगा। और यहाँ से हम क्रॉच के लिए नाइन इंच पे मार्क करेंगे। तो हमें यहाँ पे नाइन इंच पे मार्क करना है। इसके बाद हम अंदर की तरफ 1.5 इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हम एक स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे। तो इस तरह से हमें यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन खींच लेनी है और साथ ही साथ हम क्या करेंगे कि थोड़ी सी गोलाई दे देंगे। जिस तरह से हम क्रॉच के लिए गोलाई देते हैं सेम उसी तरह से हमें यहाँ पे गोलाई देनी है। तो हमने क्रॉच भी कट कर लिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि हमारा जो क्लोज़ वाला पार्ट है इसे भी हम ओपन कर लेंगे। अभी मैं आपको ये ओपन करके बताती हूँ salwar. तो ये ओपन होने के बाद कुछ इस तरह से दिखाई देंगी। अब इसके बाद इतना जो पोर्शन है हमारा वो हमारी salwar की मोहरी है। तो हम इतना पोर्शन छोड़ते हुए यहाँ से हमें क्या करना है कि यहाँ पे हमें इस लेस से ही पाइपिंग लगानी है। तो हम क्या करेंगे, लेस को डबल में इस तरह से रखेंगे ये हमारी रॉन्ग साइड है कपड़े की, तो हम यहाँ पे ये जो लेस लगाएंगे वो हम सीधी साइड में लगाएंगे। तो हम बराबर से इस निशान से पूरे में हम देख लीजिए हमें किस तरह से लगाना है। यहाँ पर हम इसे पिन से पहले सिक्योर कर लेंगे। तो इस तरह से हमें पूरी गोलाई में यहाँ पर पहले सिंगल सिलाई लगा लेनी है। तो हम इसी लेस को पाइपिंग की तरह यूज़ करेंगे और यहाँ पे इसे अटैच कर लेंगे। तो मैं आपको ये पूरी सिलाई लगाकर बताती हूँ दोनों भी पीस में। तो हमने यहाँ पे ये लेस अटैच कर ली है, या आप इसे पाइपिंग बोल लीजिए। अब इसके बाद हमें क्या करना है यहाँ पे कि ये दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ करनी है और सिंपली ऊपर से हमें देख लीजिए दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ है और ऊपर से हमें सिलाई लगानी है। तो ये सिलाई हम salwar के इस वाले पार्ट तक लगाएंगे, यहाँ तक, जहाँ तक हमें मोहरी मतलब हमें पैर डालने के लिए जितना पोर्शन ओपन रखना है उतना हम छोड़ देंगे और यहाँ तक हम सिलाई लगा लेंगे। तो पूरे में हमें यहाँ तक सिलाई लगानी है और साथ ही साथ हम क्या करेंगे, ये जो हमारी बॉटम की साइड वाली पाइपिंग है इस पे भी हम इस तरह से सिलाई लगा लेंगे एक। तो यहाँ पर हमने ये सिलाई लगा ली है, आप देख सकते हो। अभी मैं आपको इसे फ्लिप करके बताती हूँ। तो हमें इसे इस तरह से फ्लिप कर देना है और इस तरह से पाइपिंग लगाना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है tulip Salwar पे। आपने लेस वाली tulip Salwar तो बहुत ज़्यादा देखी होंगी, एक बार ये हम आप पाइपिंग वाली tulip Salwar भी ज़रूर ट्राई करें। इस तरह से बहुत सुंदर लगती है ये salwar. तो हमने यहाँ पे दोनों भी पार्ट रेडी कर लिए हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पर इसके आसन ज्वाइन करेंगे। तो दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ रखते हुए यहाँ पे हम इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो पूरे में हमें यहाँ पर पिन से सिक्योर कर लेना है और पूरे इसमें हमें सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे बराबर से हम इसे अटैच करेंगे और यहाँ पे इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने क्रॉच के ऊपर भी सिलाई लगा ली है। इसके बाद हमें क्या करना है कि यहाँ पे छोटे-छोटे कट लगाने हैं। आप ध्यान से कट लगाएं कि सिलाई ना कट जाए और इसे इस तरह से ओपन कर लिए। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि बेल्ट रेडी करनी है। तो हम यहाँ पे बेल्ट रेडी करने के लिए दोनों साइड में सिलाई लगा लेंगे और साथ ही साथ इलास्टिक इंसर्ट करने के लिए इस तरह से फोल्ड करते हुए पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने बेल्ट भी रेडी कर ली है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये हमारा सेंटर का पार्ट है और इतना पोर्शन हमने इलास्टिक इंसर्ट करने के लिए रखा है। अभी हम क्या करेंगे कि salwar में प्लेट्स लेंगे। तो आप समझ लीजिए कि ये हमारा फ्रंट वाला साइड है। तो हमें सबसे पहले यहाँ पे एक बड़ी प्लेट लेनी है।
इसका जो डायरेक्शन है वो हमारा आसन की तरफ होना चाहिए। तो इस तरह से आसन की तरफ इसका डायरेक्शन देते हुए हम प्लेट्स डाल लेंगे और देखेंगे कि ये बराबर से हमारी बेल्ट में अटैच होती है या नहीं, कि और एक्स्ट्रा हमें प्लेट डालने पड़ेंगे। तो इस तरह से हमें प्लेट डाल लेनी है। और साथ ही साथ हम क्या करेंगे कि बैक साइड में एक, एक ही प्लेट डालेंगे। तो इस तरह से हमें बैक साइड में भी एक प्लेट डालनी है और इसे भी हम पिन से सिक्योर कर लेंगे। और इस वाले साइड में, मतलब अपोजिट वाले साइड में भी हमें सेम उसी तरह से करना है कि बैक साइड में हमें एक बड़ी सी प्लेट डालनी है और इस साइड में भी हमें आसन की तरफ प्लेट का मुंह करते हुए या डायरेक्शन रखते हुए हमें छोटी-छोटी प्लेट डाल लेनी है। तो यहाँ पर हमने दोनों साइड की प्लेट डाल ली है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे बेल्ट अटैच करेंगे। तो उसके लिए हम बेल्ट को इस तरह से उल्टा करेंगे और यहाँ पर सेंटर से सेंटर मिलाते हुए बराबर से हम यहाँ पर पूरे इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो मैं ये आपको पूरा रेडी करके बताती हूँ अटैच करने के बाद। तो यहाँ पर हमने ये salwar के प्लेट्स भी डाल लिए हैं और बेल्ट को भी अटैच कर लिया है। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि हमें इलास्टिक इंसर्ट करना है। तो यहाँ पे हमने ये इलास्टिक लिया है, इसकी लेंथ हम 18 इंच लेंगे। सिलाई के बाद में ये हमारा 17 इंच बच जाएगा, तो इसलिए हम यहाँ पे 18 इंच लेंगे। आप आपके बेबी के साइज़ के अकॉर्डिंग इलास्टिक की लेंथ लें। इसके बाद हम क्या करेंगे कि सेफ्टी पिन की मदद से यहाँ पे ये इलास्टिक को इसमें इंसर्ट कर लेंगे और यहाँ पर से एक पक्की वाली सिलाई लगाते हुए इसे हम बंद कर लेंगे और साथ ही साथ ये पोर्शन भी बंद कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारी tulip Salwar बनके रेडी है। ये बनने के बाद कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। आप भी इस तरह से tulip Salwar तैयार कर सकते हो। तो इसके लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पूरा देखने के लिए thank you.